बेचारा फ्रेंड ज़ोन का मारा दिल बेचारा फ्रेंड ज़ोन का मारा।
हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबों से उस Novel के बारे में बात करने जा रही हूँ, जिस Novel पर Sushant Singh Rajput की आखिरी फिल्म Dil Bechara आधारित है। उस Novel का नाम है The Fault in Our Stars और इसके राइटर हैं John Green. मैंने इस Novel का हिंदी में अनुवाद किया है और यही मैं आप सबों के सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ। यह कहानी दो cancer पेशेंट्स के हैं जो कि अपने लाइफ में काफ़ी स्ट्रगल कर रहे होते हैं, कैंसर से जूझ रहे होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक लड़की है जो हमेशा उदास रहती है, वह किसी से भी ज़्यादा बात नहीं करती और इस लड़की का नाम होता है हेज़ल ग्रेस। वह हमेशा उदास इसलिए रहती है क्योंकि उसे थायराइड कैंसर है और वह कैंसर धीरे धीरे उसके लंग्स तक फैल चुका है, जिसकी वजह से उसे सांस लेने के लिए ऑक्सीजन का सहारा लेना पड़ता है। इसलिए उसकी नाक में हमेशा दो पाइप रहती है। जब वह अपने डॉक्टर के पास जाती है तो डॉक्टर उससे कहती है कि मैंने तुम्हारी डोज बढ़ा दी है। उसकी डॉक्टर उससे पूछती है कि क्या तुम उस जगह जाती हो जहाँ मैंने तुमसे जाने को कहा था। दरअसल वह डॉक्टर उसे cancer patient support group के पास जाने को बोल रही होती है। हेज़ल वहाँ पहले नहीं जाती थी, लेकिन उसकी माँ उसे समझाती है कि तुम्हें वहाँ जाना चाहिए, वहाँ के अपने उम्र के दोस्त बनाने चाहिए, लड़के लड़कियों से दोस्ती करनी चाहिए और अपनी ज़िंदगी को खुशनुमा बनाना चाहिए, अपनी ज़िंदगी को खुशी से जीना चाहिए। अपनी माँ के कहने पर हेज़ल वहाँ उस कैंसर सपोर्ट ग्रुप पर जाना शुरू करती है। वहाँ वह देखती है कि काफ़ी सारे कैंसर पेशेंट्स होते हैं, सभी की मीटिंग्स होती है, वहाँ सब अपना इंट्रोडक्शन दे रहे होते हैं। हेज़ल की भी बारी आती है। हेज़ल भी अपना इंट्रोडक्शन देती है। वह बताती है कि कैसे उसे तीन टाइम दिन में आठ प्रकार की दवाइयाँ, हर बार अलग अलग दवाइयाँ लेनी होती है। उसे टीवी रियलिटी शोज़ देखना पसंद होता है और अब तो उसकी ज़िंदगी में और एक चीज़ है जो कि उसे अब कैंसर सपोर्ट ग्रुप भी आना होता है, जो कि उसे बिल्कुल पसंद नहीं है। वह कहती है कि कैंसर से मरना आसान है, लेकिन जिनके बच्चे कैंसर से मरते हैं उनके माँ बाप पर क्या गुजरती होगी यह हम सोच भी नहीं सकते। अब एक हफ्ते बाद हेज़ल फिर से कैंसर सपोर्ट ग्रुप जाती है तो वह एक लड़के से टकराती है। इस लड़के का नाम होता है ऑगस्ट वाटर्स।
और जब सब के सब हॉल में एक समूह में बैठे होते हैं, तब ऑगस्ट लगातार हेजल को देखता रहता है। यहाँ पर एक लड़का और होता है जो अपने बारे में बताता है। वह कहता है कि उसकी एक आँख कांच की है और अब उसकी दूसरी आँख भी ऑपरेशन के बाद जाने वाली है। उसके बाद मैं बिल्कुल भी नहीं देख पाऊँगा, यह वह लड़का बताता है। लेकिन उसके पास एक गर्लफ्रेंड है जो उससे बहुत प्यार करती है, इसलिए वह अपने आप को लकी समझता है। यहाँ पर जितने भी लोग होते हैं, हम सबने ज़िंदगी में बहुत कुछ खोया होता है, बहुत सारी चीज़ों से जूझ रहे होते हैं। ऑगस्ट यहाँ पर आज पहली बार आया है। दरअसल उसे बोन कैंसर हुआ था, जिसकी वजह से उसने अपना एक पैर खो दिया होता है। लेकिन अब वह चल सकता है क्योंकि उसके पास अब एक आर्टिफिशियल पैर है, यानी कि उसको नकली पैर लगाया गया है। और जब ऑगस्ट की बोलने की बारी आती है तो वह सब कुछ बताता है कि वह एक्स्ट्राऑर्डिनरी लाइफ जीना चाहता है, वह खोना नहीं चाहता, गुमनाम नहीं होना चाहता और कुछ अच्छा करना चाहता है। दरअसल यह उसका एक फेयर होता है जो कि उसे डराता रहता है कि अगर वह अपने मकसद में कामयाब ना हो पाए। और जब वहाँ पर बैठे आदमियों में से एक आदमी ये बोलता है कि इसके जवाब में क्या कोई कुछ बोलना चाहेगा, तो हेज़ल वहाँ पर पहली बार कुछ बोलने के लिए खड़ी होती है। वह कहती है कि हमसे पहले भी यह वक्त है और हमारे बाद भी यह वक्त रहेगा और एक वक्त ऐसा आएगा जब इस पूरी दुनिया में कोई नहीं बचेगा और उस वक्त हमारा नाम याद रखने वाला भी कोई नहीं होगा। हमें ऐसा नहीं सोचना चाहिए, बल्कि जिन चीज़ों से हमें डर लगता है उन चीज़ों को हमें इग्नोर करना चाहिए। और मीटिंग के बाद जब हेज़ल बाहर आती है तो उसके पास ऑगस्ट आता है और वह एक दूसरे से बात करते हैं। हेज़ल उससे कहती है कि तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे थे? दरअसल ऑगस्ट उसे लगातार देख रहा होता है। ऑगस्टस उसे कहता है कि क्योंकि तुम बहुत सुंदर हो इसलिए मैं तुम्हें ऐसे देख रहा हूँ। और इसके बाद ऑगस्टस उसे अपने साथ चलने के लिए कहता है और दोनों ऑगस्टस के घर आ जाते हैं। घर पहुँचने के बाद ऑगस्टस हेज़ल से पूछता है कि तुम्हें सबसे ज़्यादा पसंद क्या है? वह कहती है कि नॉवल पढ़ना, और मेरी फेवरेट नॉवल का नाम है इम्पेरियल एफिलक्शन, जो कि एक कैंसर पेशेंट के ऊपर किताब लिखी होती है। इस किताब में एक कैरेक्टर है जिसका नाम है एना, और इसमें राइटर ने यह लिखा होता है कि एग्जैक्टली मरना क्या होता है। और साथ ही में उसमें यह भी समझाया होता है कि मौत इस दुनिया में कुछ नहीं होती। ऑगस्टस उससे कहता है कि ठीक है, मैं तुम्हारी किताब पढ़ूँगा, बदले में वह उसे अपनी नोवेल देता है। और अब यह दोनों एक दूसरे की किताबें पढ़ते हैं और धीरे धीरे उन दोनों की दोस्ती बढ़नी शुरू होती है। यह एक दूसरे को मैसेजेस करते हैं, कॉल करते हैं और अब हेज़ल की ज़िंदगी में काफ़ी खुशियाँ आ चुकी होती है। और एक दिन जब ऑगस्टस उस किताब को पूरा पढ़ लेता है तो वह बहुत ही डिसअपॉइंटेड हो जाता है, क्योंकि उस किताब का अंत अधूरा होता है, क्योंकि इसमें जो एक लड़की है एना नाम की, वह मर जाती है और हर कुछ अधूरा रह जाता है। बस यह बात ऑगस्टस को बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। हेज़ल उसे कहती है कि ज़िंदगी ऐसी ही होती है, लोग आधे सफ़र में चले जाते हैं, लेकिन सच कहूँ तो मैं भी जानना चाहूँगी कि एना के जाने के बाद उन लोगों का क्या हुआ जो उससे प्यार करते थे, जो उसके करीब थे, लेकिन हम नहीं जान सकते। हेज़ल ऑगस्टस को यह भी बताती है कि जो इस किताब के राइटर थे, जिनका नाम पीटर वैन हॉन्स्टन था, उन्होंने किताब लिखी और यह किताब बहुत ज़्यादा फेमस हुई और किताब फेमस होने के बाद वो इस राइटर, वह राइटर एम्स्टर्डम चले गए और उसके बाद उनको किसी ने नहीं देखा और उन्हें कोई नहीं जानता। यहाँ पर जो ऑगस्टस का दूसरा दोस्त होता है, जिसकी एक आँख कैंसर की वजह से पहले ही ख़राब हो चुकी होती है और कुछ ही वक्त बाद उसकी दूसरी आँख भी निकाल ली जाएगी, उसकी ज़िंदगी में उसकी गर्लफ्रेंड भी उसकी खुशी का कारण होती है, लेकिन उसकी गर्लफ्रेंड भी अब उसे छोड़कर जा चुकी होती है, इसलिए वह बहुत दुखी होता है और हेज़ल उसको समझाने की कोशिश करती है। धीरे धीरे वक्त बीतता रहता है और अब हेज़ल ऑगस्टस एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त हैं, लेकिन ऑगस्टस अभी भी उस किताब के अंत से बहुत डिसअपॉइंटेड होता है। दरअसल वह जानना चाहता है कि इस किताब का अंत ऐसा अधूरा क्यों था। और वह गूगल पर, नेट पर इस राइटर के असिस्टेंट को ढूंढ लेता है और वह उसका ईमेल आईडी हेज़ल को दे देता है। हेज़ल उस राइटर के असिस्टेंट से बहुत सारे क्वेश्चंस मेल कर के थ्रू पूछती है जो उसके मन में होते हैं, क्योंकि वह इस किताब को कई बार पढ़ चुकी होती है, इसलिए वह आंसर्स जानना चाहती है। और जब उसे मेल का रिप्लाई आता है तो वह असिस्टेंट का नहीं बल्कि खुद उस राइटर का होता है और वह मेल में ये लिखता है कि जो इस किताब का अंत है वह बहुत अलग है और अगर तुम्हें इस अंत को जानना है तो तुम्हें एम्स्टर्डम आना पड़ेगा, क्योंकि मैं तुम्हें यह मेल नहीं कर सकता। अगर मैंने तुम्हें यह मेल किया तो तुम इस इंफॉर्मेशन को इंटरनेट पर डाल सकती हो। हेज़ल इस बात से बहुत खुश होती है और तभी वहाँ पर उसकी मॉम आती है और वह अपनी मॉम को सब कुछ बताती है। उसकी मॉम खुश होती है। हेज़ल कहती है कि वह एम्स्टर्डम जाना चाहती है, लेकिन हेज़ल की मेडिकल प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा है और सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है पैसों की। एम्स्टर्डम जाने के लिए उसके परिवार वाले अफोर्ड नहीं कर सकते। हालाँकि उसकी मॉम चाहती थी, लेकिन वह चाह कर भी कुछ नहीं कर सकती थी। लेकिन जब यह बात हेज़ल ऑगस्टस को बताती है तो ऑगस्टस उसे कहता है कि जो कैंसर ग्रुप है वहाँ पर तुम कोई एक विश पूरी कर सकती हो और इस विश को पूरी करने के लिए फंडिंग कैंसर ग्रुप करता है। लेकिन लेकिन हेज़ल अपनी विश पहले ही पूरी कर चुकी होती है। दरअसल वह डिज्नी वर्ल्ड जाना चाहती थी। धीरे धीरे वक्त बीतता रहा और अब यह दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे हैं। और एक दिन ऑगस्टस उसे सरप्राइज़ देता है। दरअसल वह उसे एम्स्टर्डम की दो टिकट्स दिखाता है और वह कहता है कि हम एम्स्टर्डम जा रहे हैं, लेकिन सबसे पहले एम्स्टर्डम जाने से पहले हेज़ल को अपने डॉक्टर्स की परमिशन लेनी होगी। लेकिन जब डॉक्टर्स के पास हेज़ल जाती है तो डॉक्टर नहीं चाहते कि वह इतना लंबा सफ़र तय करें। लेकिन सच्चाई यह भी है कि धीरे धीरे हेज़ल की तबीयत अब बहुत जल्दी बहुत ज़्यादा ख़राब होने वाली है और इसके बाद वह कभी भी इतना लंबा सफ़र तय नहीं कर सकेगी। लेकिन डॉक्टर रिस्क नहीं लेना चाहते और वह हेज़ल को सफ़र करने से मना करते हैं। इस बात से हेज़ल को दुख होता है। वहीं हेज़ल और ऑगस्टस की दोस्ती धीरे धीरे आगे बढ़ती है। हेज़ल जानती है कि अवश्य ऑगस्ट उससे प्यार करता है और इसलिए जानता है कि हेज़ल भी उससे उतना ही प्यार करती है, लेकिन हेज़ल नहीं चाहती कि ऐसा हो। वो ऑगस्टस को कहती है कि देखो ऑगस्टस, मैं एक ग्रेनेड हूँ, मैं कभी भी फट सकती हूँ और मेरे रास्ते में जो भी आएगा वह सब के सब बर्बाद हो जाएँगे और यह मेरी ज़िम्मेदारी है कि मेरे रास्ते में कम से कम लोग आएँ।
यानी कि वो ऑगस्टस को समझा रही होती है कि इन दोनों को अपने रिश्तों की सीमाओं को यहीं पर रोक देना चाहिए, इससे आगे नहीं बढ़ना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से ऑगस्टस को सिर्फ दुख और दर्द मिलेगा। वहीं एक दिन राइटर का मेल आता है और उसमें यह लिखा होता है कि क्या तुम ऑगस्टस और तुम्हारी मॉम मुझसे मिलने को आ रहे हो। जब वह यह बात अपनी मॉम को बताती है तो उसकी मॉम उससे कहती है कि मैं तुम्हारे डैड को मना ली हूँ और हम एम्स्टर्डम जा रहे हैं। यह सुनने के बाद हेजल बहुत खुश होती है और हेजल ऑगस्टस और हेजल की माँ यह तीनों एम्स्टर्डम पहुँच जाते हैं। एम्स्टर्डम पहुँचने के बाद यह दोनों बहुत एंजॉय करते हैं। हेजल ने कई सालों से ऐसी खुशियाँ कभी नहीं देखी, क्योंकि जब वह तेरह साल की थी तब से ही वह इस बीमारी से जूझ रही होती है। वहीं ऑगस्टस ने भी अपना पैर खो दिया होता है। दरअसल इन दोनों ने अपनी पूरी ज़िंदगी में बस दुख देखे होते हैं और अब इनकी ज़िंदगी में कुछ पल आते हैं और उसी शाम को यह एक बहुत खूबसूरत रेस्टोरेंट में जाते हैं, जहाँ पर इन्हें जॉन्स्टन यानी कि जो किताब के राइटर होते हैं, उन्होंने इनके लिए एक टेबल बुक की होती है और साथ ही साथ उन्होंने यहाँ का बिल भी दे दिया होता है। यहाँ पर जब यह दोनों बातें कर रहे होते हैं तभी ऑगस्टस बोलता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और यह बात वह दो बार बोलता है, लेकिन हेजल उसकी बातों का जवाब नहीं देती है, क्योंकि वह जानती है कि ऐसा करने से सिर्फ और सिर्फ ऑगस्टस को दुख मिलेगा। हालाँकि वह भी ऑगस्टस से बहुत प्यार करती है, लेकिन वह अपने हालातों से इतनी मजबूर है कि वह चाह कर भी उसे I love you to नहीं कह सकती। अगले दिन यह दोनों उस राइटर से मिलने के लिए जाते हैं। राइटर का बिहेवियर बहुत ही अजीब होता है। वह जब यह दोनों राइटर से यह सवाल पूछते हैं कि एना के मरने के बाद बाकी के लोगों का क्या हुआ। एना उस किताब की वह कैरेक्टर होती है जिसे कैंसर हुआ होता है और वह कैंसर से मर जाती है। राइटर कहता है कि मुझे इस बारे में बात नहीं करनी है और मुझे इस बारे में कोई भी रुचि नहीं है बात करने में। हेजल को इस बात से बहुत गुस्सा आता है और वह राइटर को कहती है कि आपने हमें प्रॉमिस किया था और अब आपको यह बताना होगा कि एना के मरने के बाद बाकी लोगों का क्या हुआ। राइटर कहता है कि एना के मौत के साथ बाकी सब कुछ भी खत्म हो गया। यह सुनकर हेजल कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, मैं उपन्यासों के बारे में जानती हूँ, जब भी कोई लिखता है तो वह बहुत ही दूर तक सोचता है और मैं यह जानना चाहूँगी कि उन सबके साथ क्या हुआ। मैं यह जानना चाहूँगी कि उन्हें इस बात का जवाब नहीं देता, बल्कि वह हेजल की बीमारी का मजाक उड़ाता है और उन्हें यहाँ से जाने के लिए कहता है और यह दोनों वहाँ से चले जाते हैं।
हेज़ल और एना, नहीं सॉरी हेज़ल और ऑगस्टस को यहाँ बहुत ही डिसअपॉइंटमेंट होती है, क्योंकि यह जो जानने आए थे वह इन्हें पता नहीं चलती है। हालाँकि जो राइटर की असिस्टेंट होती है वह राइटर को ऐसा करने से रोकती है, लेकिन वह किसी की नहीं सुनता। और एक रात पहले जो इनके लिए होटल का अरेंजमेंट किया होता है वह भी राइटर ने नहीं बल्कि उसके असिस्टेंट ने ही किया था। उसकी असिस्टेंट बाहर जाकर इन दोनों से माफ़ी मांगती है और वह इन दोनों को अपने साथ एंड फ्रैंक हाउस चलने के लिए इनवाइट करती है, क्योंकि इनका यहाँ पर दिन आज बहुत ही ख़राब हो चुका होता है। यह तीनों एंड फ्रैंक हाउस जाते हैं। एन फ्रैंक वह लड़की थी जो मात्र तेरह साल की उम्र में गुजर गई थी। यह एक ज्यूइश लड़की थी जो कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर हिटलर के डर से, उसके नाजी सेना के डर से पूरे परिवार के साथ छुप गई थी और उसने अपने पूरे एक्सपीरियंस को एक डायरी में लिखा था, जो डायरी बाद में पूरे वर्ल्ड में बहुत फेमस हुई। एना के पूरे घर को देखते हुए जहाँ पर यह दिखाया जाता है कि हेज़ल को सीढ़ियों में काफ़ी तकलीफ़ होती है, फिर भी वह एक रूम में पहुँचते हैं और वहाँ एक कोट लिखा होता है जिस पर एना ने यह लिखा है, होता है कि मैं ऐसे पलों में भी दुख के बारे में नहीं सोचती, बल्कि बची हुई सुंदरता के बारे में सोचती हूँ। अपने भीतर की सुंदरता को समेटने की कोशिश करूँ, अपने आसपास की खूबसूरती के बारे में सोचूं। एना ने यह बात उस समय लिखी थी जिस समय वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था और हिटलर और नाजी सेना दोनों जस्ट लोगों को ढूंढ ढूंढ कर मार रहे थे। जिस समय एना को अपने ज़िंदगी का कुछ भी नहीं पता था, वह कभी भी इस दुनिया को छोड़कर जा सकती थी। और यह कोट पढ़ने के बाद ही हेज़ल के विचार पूरी तरह से बदल जाते हैं और वह अगस्त को किस करती है। और उसी रात यह दोनों फिजिकली एक दूसरे से बहुत करीब आ जाते हैं। और अब हेज़ल पहली बार अगस्त यह कहती है कि वह उससे बहुत प्यार करती है। हालाँकि यह बात ऑगस्टस जानता था, लेकिन हेज़ल ने यह बात उससे कभी कही नहीं थी। अगली सुबह यह दोनों घूमने जाते हैं और उस सुबह सब कुछ बदल जाता है। ऑगस्टस हेज़ल से यह बात कहता है कि उसे जो बोन कैंसर हुआ था वह अब दोबारा फिर से एक्टिव हो चुका है और उसकी पूरे शरीर में फैल चुका है। इस बात से हेज़ल को बहुत दुख होता है क्योंकि ज़िंदगी में पहली बार उसे ऑगस्टस के रूप में प्यार और खुशियाँ मिली थी।
ऑगस्टस उससे पहले इस दुनिया को छोड़कर चला जाएगा और अब इनका भी एम्स्टर्डम में रहने का कोई भी मतलब नहीं होता, क्योंकि राइटर ने इनके सवालों का जवाब नहीं दिया और ना ही वह देना चाहता है। यह घर वापस आ जाते हैं और घर वापस आने के बाद इन्हें पता चलता है कि इनका दोस्त जिसकी दूसरी आँख भी कैंसर से ख़राब होने वाली थी, वह अब ख़राब हो चुकी है, वह बिल्कुल भी अब देख नहीं सकता। और साथ ही साथ ऑगस्टस की भी तबीयत पूरी तरह से ख़राब हो जाती है। उसे आईसीयू में रखा जाता है, लेकिन जब वह थोड़ा सा ठीक होता है तो यह तीनों मिलकर चर्च में उसका फ्यूनरल रखते हैं। यानी कि ऑगस्टस ज़िंदा है, लेकिन ऑगस्टस यह देखना चाहता है कि उसके मरने के बाद उसके दोस्त उसके फ्यूनरल में क्या कहेंगे। सबसे पहले उसका वह दोस्त जिसकी आँखें ख़राब हो चुकी है, वह ऑगस्टस के बारे में बोलता है और इसके बाद हेज़ल की बारी आती है। हेज़ल कहती है कि मुझे नहीं लगता कि मैं बिना रोए एक भी शब्द बोल सकूँगी। वह कहती है कि वो ऑगस्टस से बहुत प्यार करती है। ऑगस्टस ने उसकी पूरी ज़िंदगी बदल दी है। और जब हेज़ल यह कह रही होती है तो उससे बोला नहीं जा रहा होता है, क्योंकि उसकी आँखों में आँसू होती है और साथ ही साथ ऑगस्टस भी रो रहा होता है, क्योंकि ऑगस्टस मरने वाला है और यह दोनों हमेशा के लिए अलग हो जाएँगे। और होता भी ऐसा ही है। ठीक आठ दिन बाद ऑगस्टस की मृत्यु हो जाती है। और जब हेज़ल को यह पता चलता है कि वह अपनी मॉम के गले लगकर फूट फूट कर खूब रोती है, क्योंकि उसमें उसने अपना प्यार खोया था। और जब हेज़ल ऑगस्टस की फ्यूनरल में जाती है तो वहाँ वह देखती है कि जो उस किताब का राइटर हो था, वह भी वहाँ आया होता है। यह देखकर वह हैरान होती है और फ्यूनरल के बाद वह उसकी गाड़ी में आकर बैठ जाता है और वह उसे कहता है कि मैंने जिस तरह से तुमसे बिहेव किया उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। वह कहता है कि मैं यहाँ पर इसलिए हूँ ताकि मैं तुम्हें बता सकूँ कि अंत में एना की मॉम के साथ उसके बाकी लोगों के साथ क्या हुआ। लेकिन हेज़ल कहती है कि मैं तुमसे कुछ भी नहीं जानना चाहती, क्योंकि वह अब भी उसकी गाड़ी में बैठकर शराब पी रहा होता है, जैसे वह उस समय पी रहा था जब वह उसके घर गई थी। वह कहता है कि मैं यहाँ पर सिर्फ ऑगस्टस की वजह से हूँ, क्योंकि उसने अपनी ज़िंदगी के आखिरी दिनों में कई बार लेटर लिखे ताकि मैं तुम्हें बता सकूँ कि उस किताब के अंत में एना के रिश्तेदारों के साथ क्या हुआ, उसके मॉम के साथ क्या हुआ। लेकिन हेज़ल को उस पर गुस्सा होता है, उससे कुछ नहीं जानना चाहती। लेकिन लेखक उसे एक बात ज़रूर बताता है कि मेरी बेटी आठ साल की थी जब कैंसर की वजह से मर गई थी।
उसी तरह जैसे जिस तरह से उस किताब में एना की मौत हुई थी। दरअसल कहीं ना कहीं उस किताब में जो एना का किरदार था, वह उसकी बेटी का ही किरदार था। इसलिए उसने उस किताब को लिखने के बाद कभी कुछ और नहीं लिखा और दुनिया से हमेशा के लिए दूर हो गया। हेज़ल उसे अपनी गाड़ी से उतरने के लिए कहती है, लेकिन उतरने से पहले वह उसे एक लेटर देता है और कहता है कि इससे पढ़ लेना, जो उसे गाड़ी से उतार देती है और उसके बाद वह आइजैक से मिलने जाती है, जो कि दोनों का दोस्त हुआ करता था, जो कि अब अंधा हो चुका होता है। आइजैक हेज़ल से कहता है कि क्या तुम्हें उस राइटर ने कोई लेटर दिया? हेज़ल कहती है, मैं उस गधे का एक शब्द भी नहीं पढ़ना चाहती। ऐसा कहते हुए वह लेटर तो दिया था, बट मैंने उसे पढ़ा नहीं। आइजैक बताता है कि वह लेटर उस राइटर ने नहीं, बल्कि ऑगस्टस ने लिखा था। और ऑगस्टस वह लेटर उस राइटर को इसलिए भेजा था ताकि वह शब्द को सही तरह से अरेंज करके तुम्हें उसकी फ्यूनरल के दिन दे सके। यह सुनने के बाद वह अपनी गाड़ी की तरफ़ भागती है और उस लेटर को पकड़ लेती है और उस लेटर को पढ़ना शुरू करती है। उसमें लिखा था कि जब हेज़ल बीमार हुई तभी मुझे पता था कि मैं मर रहा हूँ, लेकिन मैंने उसे यह बात नहीं बताई। और इसी के साथ साथ हेज़ल की तारीफ़ में उसमें बहुत कुछ लिखा होता है और इसमें यह भी लिखा होता है कि मैं दिल से प्यार करता हूँ, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ और इस दुनिया में, जहान में मैं बहुत तकलीफ़ होती है, हम उनसे बच नहीं सकते, लेकिन हम यह तय कर सकते हैं कि हमें तकलीफ़ से कौन उबारेगा या नहीं। उस लेटर में यह भी लिखा होता है कि मुझे अपने चॉइस पर जो मैंने ज़िंदगी में चुना उससे बहुत खुशी है और मुझे उम्मीद है कि हेज़ल को भी अपने इस चॉइस पर खुशी होगी, है ना हेज़ल? और हेज़ल आकाश की तरफ़ देखते हुए कहती है हाँ। और इसी के साथ यह कहानी या फिर यहीं पर ख़त्म हो जाती है। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि ज़िंदगी बहुत छोटी है, लेकिन बहुत खूबसूरत है और हमें इस ज़िंदगी को समझने में नहीं, बल्कि इसे इंजॉय करने में अपना वक्त बिताना चाहिए। जब तक आप इस ज़िंदगी को समझने की कोशिश करेंगे, यह ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों, अगर आपको यह कहानी मेरी ज़ुबानी अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe करें और Sushant Singh Rajput की आने वाली मूवी को इतना हिट करें।